Jayshree Chemicals का ये शेयर देखिए नाइन रुपीज़ सेवेंटी नाइन पैसा इसका प्राइस अभी चल रहा है। तो देखिए हमने इसका ऑल टाइम ग्राफ ओपन कर लिया है, उसको देखते हुए मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ये स्टॉक आपको पाँच रुपये में मिले तो बाई कर सकते हैं। तब तक इसको बाई नहीं करना है, नहीं तो आपको लॉस हंड्रेड परसेंट होने के चांस है। जितना इसके अंदर इन्वेस्ट करोगे आपको लॉस दिखाना शुरू कर देगा। अब देखिए मैं ऐसा क्यों बता रहा हूँ। अब ये वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार इस चैनल के ऊपर आए हैं तो। यहाँ पर देखिए इसका फंडामेंटल सब कुछ यहाँ पर ठीक है, लेकिन इसकी मार्केट कैप कम है। क्यों कम है मैं आपको बताता हूँ। फेस वैल्यू टेन रुपीज़ है, आर ओ ई नेगेटिव नहीं है, इसलिए ये मार्केट कैप को देखिए तो ये मार्केट कैप उतनी नेगेटिव नहीं है, लेकिन ये कंपनी पिछले पाँच साल से लगातार लॉस में है। देखिए लगातार ये कंपनी को लॉस हो रहा है। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू काफ़ी अच्छा ही जनरेट किया है हर साल, लेकिन हर साल इसको लॉस होता ही है। लेकिन यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स की अच्छी होल्डिंग है, देखा जाए तो रिटेल की और प्रमोटर्स की कंप्लीट होल्डिंग है। लेकिन ये स्टॉक काफ़ी हाई प्राइस में मिलता था, 2017 में सत्रह रुपये में मिलता था 2017 में। उसके बाद ये स्टॉक गिर चुका था, तीन रुपये के ऊपर आ चुका था। इसको ही देखते हुए ये स्टॉक रिस्की बन जाता है, तो ये स्टॉक काफ़ी रिस्की है। पाँच रुपये पर इसको बाय कर सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट अपने रिस्क पर कीजिए। ये वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए है, क्योंकि मैं भी नहीं बता सकता कि ये स्टॉक कब जीरो वाला हो जाए, क्योंकि कंपनी लगातार पाँच साल से लॉस में है। सब कुछ देखते हुए मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि इसको बाई मत कीजिए, नहीं तो आपको लॉस होने के चांस ज़्यादा है, क्योंकि ये स्टॉक कभी भी पचास रुपये तक नहीं पहुंचा है। तो अब ये पचास तक जाएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है। इसके अंदर इन्वेस्ट करके आपको लॉस होगा, क्योंकि ये नौ रुपये में ज़्यादा प्राइस में मिल रहा है, लेकिन कंपनी ही लॉस में है। सब कुछ यहाँ पर थोड़ा नेगेटिव में है, क्योंकि इसका वॉल्यूम भी अभी देखें तो वॉल्यूम नेगेटिव है थोड़ा सा। इसमें अपर सर्किट लोअर सर्किट लगने का कोई भी खतरा नहीं है, लेकिन वॉल्यूम कम है। बाई कर लोगे तो सेल करने में प्रॉब्लम आएगी।
देखा जाए तो ये स्टॉक में अपर सर्किट लोअर सर्किट लग ही जाता है, लेकिन ये स्टॉक फिर भी इन्वेस्ट करने के लिए योग्य नहीं है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।